हेलो बच्चों, मैं दीपेंद्र सिंह आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Radhey Study Hub में स्वागत करता हूं। इस लेक्चर में क्लास नाइन्थ के बच्चे पढ़ेंगे जो आप लोग क्षेत्रफल पढ़ रहे थे, त्रिभुज से संबंधित क्षेत्रफल, एरिया रिलेटेड टू ट्रायंगल, उसमें आज आपका ट्रायंगल से संबंधित लास्ट लेक्चर होगा। इसके बाद चतुर्भुज और त्रिभुज के मिक्स क्वेश्चन चलेंगे। तो आज इसमें बात करेंगे हम लोग किसके, समकोण त्रिभुज की। आपने समबाहु त्रिभुज पढ़ लिया था, समद्विबाहु पढ़ लिया था, विषमबाहु पढ़ लिया था, ठीक है, आइसोस्केलन पढ़ लिया था, आइसोसेलस पढ़ लिया था और इक्विलेटरल पढ़ लिया था। आज पढ़ेंगे Rightangle Triangle के बारे में, अर्थात समकोण त्रिभुज के बारे में। देखो बात करते हैं समकोण त्रिभुज की। तो समकोण त्रिभुज का कुछ इस प्रकार फिगर होता है, ऐसे। ये होता है बेस मतलब आधार, और ये होता है ऊंचाई जिसको बोलते हैं हाइपोटेनस। इसको बोलते हैं हम लोग क्या, हाइपोटेनस बोलते हैं। इसके बाद देखो बात करें, फिर ये होता है क्या, इसको बोलते हैं, ये होता है परपेंडिकुलर और ये होता है हाइपोटेनस जिसको बोलते हैं कर्ण। ये तीन चीज़ें होती हैं। इसमें देखो आपके जो जब त्रिभुज पढ़ते हैं आप लोग थ्योरम, तो उसमें होता है क्या कि उसमें बात करता है हाइपोटेनस परपेंडिकुलर, उसमें पर बात करता है पाइथागोरस की प्रमेय की। और पाइथागोरस की प्रमेय के अनुसार आप लोगों ने पढ़ा है जो कर्ण का स्क्वायर होता है, कर्ण का स्क्वायर वो बराबर होता है लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, ये होता है। और जब ये होता है तो इसी का इसमें प्रयोग होगा। और इसका जो क्षेत्रफल होता है वो क्षेत्रफल जो होता है वो होता है एक बटे दो आधार इंटू ऊंचाई, अर्थात एक बटे दो, इंग्लिश में लिख सकते हैं बेस इंटू हाइट के, एक बटे दो बी इंटू एच, यह होता है इसका फार्मूला। अब इससे रिलेटेड हम लोग बात करते हैं प्रश्न की। तो देखते हैं पहला प्रश्न जो आपको आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है। आपसे कह रहा है कि, कि the base The base and hypotenuse of a right angle right triangle are respectively 5 and 13 centimetre long. Its area is, measure its area. तो इसके एरिया को क्या करना है, बताना है, फाइंड इट्स एरिया। इसके एरिया को बताना है। तो देखो आपको दे रहा है हाइपोटेनस दे रहा है और आपको दे रहा है बेस। तो जो बेस दे रहा है आधार, वो आपको दे रहा है 5 सेंटीमीटर, और जो हाइपोटेनस दे रहा है, हाइपोटेनस जो दे रहा है कर्ण, वो आपको दे रहा है 13 सेंटीमीटर। आपसे कह रहा है एरिया निकालना है, तो एरिया के लिए क्या चाहिए, एच चाहिए। एच इसमें दे नहीं रहा है, परपेंडिकुलर दे नहीं रहा है। तो परपेंडिकुलर निकालने के लिए इसका मतलब हाइट का मतलब क्या है, ऊंचाई का मतलब परपेंडिकुलर पी। तो परपेंडिकुलर के लिए आपने फार्मूला पढ़ा है, जो कर्ण का स्क्वायर होता है, कर्ण का स्क्वायर वो बराबर होता है लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। अब बच्चों यहाँ से कर्ण की बात करेंगे तो कर्ण आपको दे रहा है 13, तो 13 का स्क्वायर, लंब आपको, लंब आपको ज्ञात करना है या ऊंचाई आपको ज्ञात करनी है। और ए ए की बात करें आधार की, आधार दे रहा है 5 का स्क्वायर। इसको सॉल्व करेंगे, 13 का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर, एल स्क्वायर प्लस पच्चीस, यहाँ से एल स्क्वायर जो आएगा वो होगा one sixty nine, twenty five इधर आ जाएगा। इसको इसमें घटाएंगे तो एल स्क्वायर बराबर वन फोर्टी फोर, इसका मतलब हो जाएगा एल स्क्वायर बराबर ट्वेल्व का स्क्वायर, स्क्वायर हट जाएगा तो एल इक्वल आ जाएगा ट्वेल्व सेंटीमीटर। ये हो गया, ये हो गई हाइट, या इसी को बोलेंगे एल। तो अब निकालेंगे क्या, फार्मूला लगाएंगे क्षेत्रफल एरिया। क्षेत्रफल की बात करें तो जो क्षेत्रफल ए इक्वल होगा वो होगा वन अपॉइंट टू आधार इंटू ऊंचाई। तो वन अपॉइंट टू आधार की बात करें बच्चों तो आधार आपको दे रहा है 5 और ऊंचाई जो आई है वो आई है आपकी 12। 2 से काटेंगे जाएगा 6 बार और छः पंचे तीस, तो तीस सेंटीमीटर स्क्वायर इस वृत्त का क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल हो जाएगा। तो यह इसका क्षेत्रफल हो गया, नोट कीजिए। देखिए सेकेंड नंबर प्रश्न कह रहा है, फर्स्ट की तरीके ये प्रश्न है, कह रहा है कि the base of a Rightangle Triangle measures 48 centimetre and its hypotenuse measure 50 centimetre, find the area of the triangle. कह रहा है एक त्रिभुज का जो आधार है वो 48 सेंटीमीटर नापा जाता है और इसकी जो कर्ण है वो 50 सेंटीमीटर नापा जाता है। कह रहा है इसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो आपको कर्ण जो दे रहा है, आधार दे रहा है आपको, आधार दे रहा है वो दे रहा है अड़तालीस सेंटीमीटर और जो कर्ण दे रहा है वो दे रहा है पचास सेंटीमीटर। आपसे कह रहा है कि क्षेत्रफल ज्ञात करना, तो क्षेत्रफल के लिए चाहिए आधार इंटू ऊंचाई या एल लिख सकते हैं आप। तो हम कर्ण का फार्मूला लगाएंगे पाइथागोरस की प्रमेय की प्रमेय से। पाइथागोरस की प्रमेय से लगाएंगे, होता है कर्ण का स्क्वायर इक्वल आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर या लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। कर्ण बच्चों दे रहा है पचास तो पचास का स्क्वायर, आधार आपको दे रहा है अड़तालीस तो अड़तालीस का या फोर्टी एट का स्क्वायर, अड़तालीस का स्क्वायर हो जाएगा प्लस एल का स्क्वायर। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, पचास का स्क्वायर जो होता है वो होता है पच्चीस सौ, अड़तालीस का जो स्क्वायर निकालेंगे वो होगा तेईस जीरो चार के प्लस एल का स्क्वायर। यहाँ से एल स्क्वायर निकालेंगे आएगा पच्चीस सौ और माइनस के तेईस जीरो चार के। इसको घटाएंगे इसमें तो दस में इससे हासिल दिया दस, इससे इसको दे दिया दस, दस में छः चार जाएंगे बचेगा छः, यहाँ बचा नौ, नौ में जीरो गए नौ, यहाँ बचेगा चार, चार में तीन गए एक, आ गया एक सौ छियानवे। तो एक सौ छियानवे जो बच्चों होता है वो चौदह का स्क्वायर होता है, तो एल बराबर आ गया चौदह सेंटीमीटर। ये हो गया क्या, इसकी ऊंचाई हो गई या लंबाई हो गई। लगाएंगे क्षेत्रफल निकालने को आपसे कह रहा है तो क्षेत्रफल निकालेंगे, तो क्षेत्रफल ए इक्वल होता है एक बटे दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई या लंबाई। ए इक्वल एक बटे दो, आधार आपको जो दे रहा है वो दे रहा है आपको कितना, अड़तालीस, फोर्टी एट, और ऊंचाई जो आपको दे रहा है वो कितनी दे रहा है, चौदह। दो से काटेंगे सात बार जाएगा, सात का गुणा करेंगे सतु अठे छप्पन, छप्पन की हो जाएगा छः, हासिल लगा पाँच, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस पाँच हो जाएंगे तैंतीस। तो इसका जो आंसर आ गया वो आ गया तीस सौ छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। यह इस त्रिभुज का क्या हो गया, क्षेत्रफल हो गया तीन सौ छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। सॉल्व कीजिए। इसके बाद देखिए थर्ड नंबर प्रश्न। थर्ड नंबर प्रश्न में आपसे कह रहा है, कह रहा है कि समकोण बनाने वाली, समकोण त्रिभुज में समकोण बनाने वाली भुजाओं के बीच जो चौदह सेंटीमीटर का अंतर है, तो समकोण बनाने वाली जो भुजाएं होती हैं, मतलब ये नब्बे अंश का कोण बनाने वाली भुजाएं जो है, इनके बीच का जो अंतर है वो कितना है, चौदह सेंटीमीटर है। कह रहा है कि इसका चौथा क्षेत्रफल जो है वो एक सौ बीस सेंटीमीटर है। कह रहा है इसकी परिमाप ज्ञात कीजिए। तो देखो सबसे पहले तो इनकी भुजाएं निकालते हैं। तो माना, माना आधार, आधार बराबर हो गया एक्स, या एक भुजा निकालेंगे माना समकोण बनाने वाली, बनाने वाली एक भुजा की लंबाई, लंबाई जो होगी वो कितनी होगी, x हो जाएगी। दूसरी की निकालेंगे अतः दूसरी भुजा, दूसरी जो भुजा निकलेगी वो कितनी निकलेगी, x minus fourteen या एक्स माइनस चौदह, चौदह सेंटीमीटर का क्या अंतर है। अब निकालेंगे, क्षेत्रफल दे रहा है आपको, क्षेत्रफल दे रहा है 120 सेंटीमीटर स्क्वायर। सॉल्व करेंगे, क्षेत्रफल का फार्मूला होता है एक बटे दो आधार इंटू ऊंचाई, मतलब यही दोनों तो भुजाएं लेते हैं समकोण बनाने वाली। तो इन भुजाओं की माप लेते हैं, तो इन भुजाओं में एक दे रहा है एक्स, तो एक दे रहा है एक्स माइनस फोर्टीन, तो एक में हो जाएगा एक्स और दूसरी हो जाएगी एक्स माइनस फोर्टीन, और ये बराबर एक सौ बीस के। दो इधर गुणा भाग में है तो इधर गुणा में हो जाएगा, एक्स का एक्स में गुणा करेंगे एक्स स्क्वायर, एक्स का चौदह में गुणा करेंगे चौदह एक्स या फोर्टीन एक्स, इसका इसमें गुणा करेंगे दो सौ चालीस, x square minus fourteen x और ये इस तरफ आएगा माइनस टू हंड्रेड फोर्टी मतलब दो सौ चालीस। अब दो सौ चालीस के ऐसे फैक्टर कीजिए कि चौदह आ जाए। क्या करेंगे, दो सौ चालीस के गुणनखंड कीजिए, दो से काटेंगे आएगा दो एक कम दो, दो दूनी चार, दो से काटेंगे दो छंका बारह, दो से काटेंगे तीस, दो से काटेंगे पंद्रह, दो से काटेंगे आएगा तीन से काटेंगे तिरपन पंद्रह, और पाँच से काटेंगे एक बार जाएगा। इनके ऐसे फैक्टर कीजिए, इनके दो ऐसे भाग बनाइए कि जिनको घटाने पे कितना आ जाए, चौदह आ जाए। तो करेंगे इसको जब, तो हो जाएगा दो दूनी चार दूनी आठ, आठ त्रिक चौबीस और पाँच दूनी दस, तो चौबीस में का दस में गुणा करेंगे दो सौ चालीस आएगा। चौबीस में जब हम लोग दस को घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, चौदह। तो यक्स स्क्वायर माइनस चौबीस एक्स और प्लस दस एक्स माइनस दो सौ चालीस, ये गुणनखंड आपको आते ही होंगे। इन दोनों में x common लेंगे तो जब इससे x हटाएंगे तो x बचेगा, इससे x हटाएंगे तो ट्वेंटी फोर बचेगा। इन दोनों में दस कॉमन मिल रहा है तो इससे दस हटाएंगे x बचेगा, इससे दस हटाएंगे तो कितना बचेगा, चौबीस बचेगा, बराबर जीरो के। दोनों ब्रैकेट में जो होता है उसको बोलते हैं होल कॉमन लेना, तो होल कॉमन लिया तो यक्स माइनस चौबीस आया। दूसरा ब्रैकेट लगाएंगे, इसके आगे वाला लिखेंगे यक्स और इसके आगे वाला लिखेंगे प्लस के दस बराबर जीरो के, ये हो गया। अब एक बार इसको जीरो लेंगे, एक बार इसको जीरो, तो लेंगे यदि x minus twenty four equal zero के, तो x equal हो जाएगा ट्वेंटी फोर। तो एक तो इस हिसाब से माप ये है, दूसरा लेंगे इसको, तो ये जब लेंगे x minus the x plus दस बराबर जीरो, तो क्या होगा, x बराबर माइनस के दस। और कभी भी किसी भुजा की जो लंबाई होती है वो माइनस में नहीं होती है, तो इसको क्या कर देंगे, छोड़ देंगे।
इसको छोड़ देंगे तो क्या होगा, x बराबर ट्वेंटी फोर, एक्स बराबर ट्वेंटी फोर अर्थात एक जो भुजा आई, पहली भुजा, पहली भुजा आपकी आ गई x बराबर चौबीस सेंटीमीटर। इसके बाद निकालेंगे दूसरी भुजा, दूसरी जब भुजा निकालेंगे तो जो दूसरी भुजा आएगी वो आएगी, कह रहा था x minus fourteen, तो x की जगह पे रखेंगे चौबीस, आपसे कह रहा है x minus fourteen, तो x की जगह पे चौबीस और माइनस फोर्टीन, तो ये बचेगा दस सेंटीमीटर। अब आपको ये पता चल गया कि इसको पता चल गया, इसको आपको ये और पता चल जाए तो परिधि निकाल लेंगे, परिमाप निकाल लेंगे, क्योंकि परिमाप जो होगा, परिमाप परिमाप बराबर होता है ये बाहर की माप, अर्थात इन तीनों भुजाओं का योग। तो इन तीनों भुजाओं का योग निकालने के लिए ये भी आपको चाहिए, ये तो दोनों पता चल गई, तो इसको निकालना है तो निकालेंगे कर्ण का स्क्वायर पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। इन दोनों में ये पता है कि इन दोनों में एक लंब एक आधार है, तो कर्ण का स्क्वायर जो होगा वो होगा चौबीस का स्क्वायर प्लस दस का स्क्वायर के स्क्वायर। चौबीस का जब स्क्वायर करेंगे तो इसका जो स्क्वायर आता है वो आता है पाँच सौ छिहत्तर और दस का स्क्वायर होता है सौ, तो कर्ण का स्क्वायर आएगा छः सौ छिहत्तर और छः सौ छिहत्तर होता है छत्तीस, छब्बीस का स्क्वायर, तो कर्ण जो आया वो आ जाएगा छब्बीस सेंटीमीटर। अब आपको जब तीनों भुजाएं पता चल गई तो इसकी निकालेंगे परिमाप, तो परिमाप बराबर होगा तीनों भुजाओं का योग का योग या तीनों भुजाओं की लंबाइयों का योग। तीनों भुजाओं की लंबाइयों का योग निकालेंगे तो पहली भुजा आई आपकी ट्वेंटी फोर, दूसरी जो आई वो आई आपकी दस और तीसरी जो आई वो आई छब्बीस। जोड़ेंगे छः चार दस की जीरो, दो एक तीन, दो पाँच और एक छः, तो साठ सेंटीमीटर इस त्रिभुज की क्या होगी, परिमाप आ जाएगी। परिमाप जो आई वो कितनी आ गई, साठ सेंटीमीटर। नोट कीजिए। देखिए चार नंबर प्रश्न, चार नंबर में कह रहा है कि छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, तो इसका क्षेत्रफल निकालना है। तो देखेंगे, देखो ये जहाँ भी चिन्ह आपको मिल जाए तो आप समझ जाना कि ये समकोण त्रिभुज अर्थात नब्बे अंश है, और जब नब्बे अंश होगा तो नब्बे अंश के सामने हमेशा कर्ण होता है, ऐसे दिया गया था ये नाइन्टी डिग्री, तो इसके सामने वाला क्या होगा, कर्ण होगा। अब जब ये कर्ण है इसके सामने वाला ये कर्ण है, तो हम ये इनमें से एक लंब होगा एक आधार होगा, तो इससे निकालेंगे ए बी की लंबाई, ये दे रहा है यहाँ पे पॉइंट है डी, तो निकालेंगे समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज त्रिभुज ए बी डी में, ए बी डी में 90 डिग्री के सामने कर्ण, कर्ण मतलब हो गया ए बी, तो ए बी का स्क्वायर बराबर इन दोनों में दोनों भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है समकोण त्रिभुज में। तो ये एक भुजा हो गई ए डी का स्क्वायर और दूसरी हो गई बी डी, बी डी का स्क्वायर। इसको जब सॉल्व करेंगे तो ए बी आपको निकालना है, ए डी आपको दे रहा है कितने के, ए डी दे रहा है आपको 12 सेंटीमीटर के, तो 12 का स्क्वायर। बी डी दे रहा है 16, तो 16 का स्क्वायर। तो ए डी स्क्वायर बराबर 12 का स्क्वायर 144, 16 का स्क्वायर 256 होता है। तो ए डी स्क्वायर जो आएगा वो आएगा छः चार दस की जीरो, पाँच चार नौ एक दस, दो एक तीन और एक हो जाएगा चार। तो ए डी स्क्वायर बराबर ये आ गया बीस का स्क्वायर। तो ए डी स्क्वायर बराबर बीस का स्क्वायर जब करेंगे तो क्या आएगा, स्क्वायर वन दोनों पक्षों की घातें बराबर है, आधार बराबर होगा, तो ए डी बराबर आ जाएगा बीस सेंटीमीटर। तो ये आपको आ गया बीस सेंटीमीटर। अब जब ये बीस सेंटीमीटर आ गया तो आपसे पूछ रहा है छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालिए। तो इस वाले के क्षेत्रफल में से क्या करें, इस वाले के क्षेत्रफल में से हम ये अंदर वाले त्रिभुज का क्या करें, क्षेत्रफल घटा दें। इस वाले के क्षेत्रफल में से, इस पूरे वाले के क्षेत्रफल में से ये वाला घटा दें, ये कितना आया है, वो आया बीस सेंटीमीटर। तो सबसे पहले तो इस बड़े वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालिए। इसमें ये पता नहीं कि ये समकोण त्रिभुज है तो विषमबाहु दिख रहा है, सभी की भुजाएँ अलग अलग है। तो आपको पता है कि Heron's formula सभी के लिए सत्य होता है, तो उसी को डायरेक्ट लगा के सॉल्व कर सकते हैं। तो पहले तो निकालेंगे त्रिभुज ए बी सी में बात करेंगे, त्रिभुज ए बी सी में अभी हम इसका क्षेत्रफल निकाल रहे हैं पूरे का। पूरे के क्षेत्रफल में से ये ए, ए बी सी इस पूरे के क्षेत्रफल में से यदि ए बी डी का क्षेत्रफल ये वाला अंदर वाला हटा दे तो केवल ये छायांकित बचेगा। तो पहले तो निकालेंगे ए बी डी का क्षेत्रफल। ए बी सी में एस बराबर ए बी सी में ए हो गया, ले लिया 52 सेंटीमीटर, बी ले लिया 48 सेंटीमीटर, या ए होगा 48, कोण के सामने वाली भुजा ए, बी के सामने वाली बी 52, सी के सामने वाली सी, सी दे रहा है आपको 20। निकालेंगे इससे क्या, अर्ध परिमाप सेमी पेरीमीटर, अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप जब निकालेंगे तो होता है A plus B plus C बटे दो। ए दे रहा है 48, अड़तालीस, बी बावन और सी बीस बटे दो। जोड़ेंगे अड़तालीस और बावन सौ, सौ में बीस जोड़ेंगे हो जाएगा एक सौ बीस, और नीचे दे रहा है दो, तो एस बराबर एक सौ बीस बटे दो अर्थात साठ सेंटीमीटर। एस आ गया साठ सेंटीमीटर।
लगाएंगे Heron's formula. जब Heron's formula हम लोग लगाएंगे तो क्या होगा, इसमें अंडर रूट क्षेत्रफल S, S minus A, S minus B, S minus C equal under root S की वैल्यू रखेंगे। एस का मान दे रहा है साठ, फिर यहाँ पे साठ माइनस ए और ए आपने पढ़ा है फोर्टी एट या अड़तालीस, फिर यहाँ पे साठ माइनस बी, बी की जगह दे रहा है बावन, फिफ्टी टू, और फिर दे रहा है एस माइनस तो साठ माइनस सी और सी का मान दे रहा है बीस, ये हो जाएगा। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये आएगा साठ, साठ में अड़तालीस जाएंगे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा बारह, साठ में बावन जाएंगे आठ और साठ में बीस जाएंगे चालीस। तो ए इक्वल इसको लिख सकते हैं तो आठ चौको बत्तीस हो जाएगा, बत्तीस में छः का गुणा करेंगे या इनका आपस में गुणा कर लो तो आ जाएगा, फैक्टर कर लो सिंपल से। इसको जो करेंगे तो ये किसका होता है, इसको लिख सकते हैं दस गुणा छः ऐसे कर लो, इसको लिख सकते हैं छः गुणा दो, ये है आठ और इसको चार गुणा दस। तो ए इक्वल देखेंगे कौन दो बार है, दस दो बार है तो दस का स्क्वायर, छः दो बार है छः का स्क्वायर, और आठ दूनी सोलह, सोलह चौको चौंसठ और चौंसठ को लिख सकते हैं आठ का स्क्वायर। सभी स्क्वायर वाले बन गए तो अंडर रूट भी लगाए तो स्क्वायर और अंडर रूट सभी क्या करेंगे, हटा देंगे। तो जब इसमें हटाएंगे स्क्वायर अंडर रूट तो आएगा दस गुणा छः गुणा आठ, तो इसका जो क्षेत्रफल आया वो कितना आ गया, दस छक्का साठ या आठ छंग अड़तालीस, चार सौ अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आ गया त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल। ये आ गया ए बी सी का क्षेत्रफल। अब यदि आपको इस वाले का क्षेत्रफल और पता हो जाए तो इसमें ये वाला इसका क्षेत्रफल घटा दे, आ जाएगा आंसर। अर्थात हमें किसको घटाएंगे, त्रिभुज ए बी डी के क्षेत्रफल को। तो निकालेंगे त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल। तो ए बी डी का जब क्षेत्रफल निकालेंगे तो ये होगा एक बटे दो आधार इंटू ऊंचाई। कोण के बस पर समझ याद रखना नब्बे अंश के कोण के सामने वाला कर्ण होगा, इन दोनों में एक आधार एक इंटू ऊंचाई, तो बारह इंटू सोलह। किसी को भी आगे पीछे कर लो उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। दो से काटेंगे छः बार जाएगा, छः सोलह छक्का छियानवे, नाइन्टी सिक्स सेंटीमीटर। अब निकालेंगे छायांकित भाग का क्षेत्रफल।
छायांकित भाग का क्षेत्रफल होगा तो त्रिभुज, पूरे त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल और माइनस त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल, इसमें इसको क्या कर देंगे, घटा देंगे। अब जब इसको सॉल्व करेंगे तो हम लोग क्या पाएंगे, ये दे रहा था चार सौ अस्सी, तो आएगा चार सौ अस्सी माइनस कितना, नाइन्टी सिक्स, छियानवे। दस में छः जाएंगे बचेगा चार, यहाँ बचा सात, इससे एक हासिल दिया सत्रह, सत्रह में नौ जाएंगे, नौ आठ सत्रह, यहाँ बचेगा तीन, तो तीन सौ चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर इसका छायांकित भाग का क्षेत्रफल आ जाएगा। तो ये इस प्रकार प्रश्न सॉल्व हो गया। यदि आपको थोड़ा कम समझ में आया तो वीडियो को रिवर्स करके देख ले, और इसी टाइप का एक और प्रश्न समझा रहे हैं तो आपका जो डाउट होगा वो भी क्लियर हो जाएगा। नोट कीजिए। अगला देखिए पाँच नंबर कह रहा है कि छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। दिए गए चित्र में छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। फिगर कुछ आपको इस प्रकार दे रहा है, ऐसे कुछ फिगर दे रहा है इसमें, ऐसे। अब इसमें आपसे कह रहा है ये ए बी सी दे रहा है, ये ए है, ये बी है, ये सी है, यहाँ पे डी है। छायांकित दे रहा है, ये वाला छायांकित भाग है ऐसे चित्र में, इसका क्षेत्रफल निकालना है। आपको इनकी लंबाइयाँ दे रहा है, आपसे कह रहा है कि बारह, बाईस, चौबीस, छब्बीस, इसकी जो है बाईस सेंटीमीटर, इसकी दे रहा है आपको चौबीस और छब्बीस सेंटीमीटर, चौबीस सेंटीमीटर, इसकी छब्बीस सेंटीमीटर, और इन दोनों की जो दे रहा है वो दे रहा है एक सौ बीस और एक सौ बाईस, इसकी दे रहा है एक सौ बीस, इसकी दे रहा है एक सौ बाईस। कह रहा है छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालिए। तो छायांकित भाग के लिए क्या करेंगे, पहले इस ए बी सी का निकालेंगे जैसे आपने निकाला, इस बार आपको ये निकालने की जरूरत नहीं, ये दे रहा है नब्बे अंश उसमें, ठीक है। तो पहले तो इसका निकाल लेंगे, फिर इसके बाद क्या करेंगे, इसमें देखो ये चिन्ह दे नहीं रहा है तो इसमें ये क्लियर नहीं है कि ये नब्बे अंश है या नहीं है, अर्थात ये भी अगर ये दिया होता तो, तो पता चल जाता समकोण त्रिभुज है तो डायरेक्ट लगा देते। तो हम लोग क्या करेंगे, ये भी विषमबाहु त्रिभुज है और ये भी विषमबाहु त्रिभुज है, तो सबसे पहले इसका क्षेत्रफल निकालेंगे ए बी सी का। तो ए बी सी का क्षेत्रफल निकालने के लिए इसकी हमें पता होनी चाहिए परिमाप, तो निकालेंगे त्रिभुज ए बी सी में, ए बी सी में ले लीजिए इसको ए वन, ए के सामने ए वन हो गया बाईस सेंटीमीटर, बी के सामने वाले को बी वन ले लीजिए, बी वन हो गया एक सौ बाईस सेंटीमीटर, और सी वन जो हो गया वो हो जाएगा सी वन जो होगा वो होगा 120 सेंटीमीटर। इससे निकाल लेंगे क्या, अर्ध परिमाप। अर्ध परिमाप, जब अर्ध परिमाप निकालेंगे तो अर्ध परिमाप एस बराबर जो होता है वो होता है A plus B plus C. यहाँ एस वन ले लीजिए, A one B one C one upon two. सभी के मान रखिए तो एस वन जो बराबर होगा वो ए का मान रखेंगे बाईस, बी का मान रखेंगे बी वन का एक सौ बाईस और सी वन का रखेंगे एक सौ बीस बटे दो। जोड़ेंगे तो दो और दो चार हो जाएगा, फिर दो दो चार दो छः एक एक दो, दो सौ चौंसठ बटे दो, जीरो में दो जोड़ा दो, दो में दो जोड़ा चार, ये दो दो चार दो छः और ये बचेगा एक और एक दो, दो से भाग देंगे, दो एकम दो, दो तीन छः, दो दूनी चार, एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर। अब निकालेंगे त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल। इसका क्षेत्रफल निकालेंगे A one equal under root होगा S one, S one minus A one, S two minus A two, S one minus A B one और S one minus C one, ये हो जाएगा। इससे निकालेंगे A one equal under root S one की वैल्यू रखेंगे। एस वन का जब मान रखेंगे तो एस वन की जगह दे रहा है एक सौ बत्तीस, फिर यहाँ एस वन की जगह एक सौ बत्तीस minus A one, A one दे रहा है बाईस, एस वन की जगह पे फिर एक सौ बत्तीस और जो बी वन आपको दे रहा है वो बी वन दे रहा है आपको एक सौ बाईस। फिर एस वन की जगह पे रखेंगे एक सौ बत्तीस और बी टू जो दे रहा है वो दे रहा है एक सौ बीस। सॉल्व करेंगे इसको। जब इसको सॉल्व करेंगे तो हम लोग पाएंगे कि हो गया एक सौ बत्तीस इंटू एक सौ बत्तीस में बाईस गए बचेगा एक सौ दस, दो में दो गए जीरो, तीन में दो गए एक, ये बचेगा एक। एक सौ बत्तीस में एक सौ बाईस जाएगा बचेगा दस, दो में दो गए जीरो और तीन में दो गए बचेगा एक, एक में एक गए जीरो। एक सौ बत्तीस में एक सौ बीस घटाएंगे बचेगा ग्यारह, ये हो गया। अब इसको देखो सॉल्व करते हैं, ये बचेगा बारह। इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो हम लोग पाएंगे कि आ जाएगा अंडर रूट एक सौ बत्तीस को लिख सकते हैं ग्यारह गुणा बारह, एक सौ दस को लिख सकते हैं ग्यारह गुणा दस, ये दे रहा है दस गुणा बारह। सॉल्व करेंगे अंडर रूट ग्यारह दो बार या बारह दो बार तो बारह का स्क्वायर, ग्यारह हो जाएगा दो बार ग्यारह का स्क्वायर, और दस भी दे रहा है दो बार तो हो जाएगा दस का स्क्वायर।
तो यह बच्चों हो जाएगा, तीनों में स्क्वायर और अंडर रूट लगा हुआ है तो तीनों के स्क्वायर और अंडर रूट हट जाएंगे, तो आएगा बारह गुणा ग्यारह गुणा दस। बारह का ग्यारह में गुणा करेंगे एक सौ बत्तीस और दस का जीरो तो आ जाएगा तेरह सौ बीस सेंटीमीटर स्क्वायर। ये तो आ गया इस त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल। इसके बाद हम लोग निकालेंगे इस त्रिभुज बी सी डी के क्षेत्रफल में, तो त्रिभुज बी सी डी में इसमें डी के सामने वाला ले लो ए, तो ए टू बराबर हो जाएगा बाईस सेंटीमीटर। बी टू आपका इसका बी टू ये होगा छब्बीस सेंटीमीटर और सी टू जो होगा वो सी के सामने वाला दे रहा है चौबीस सेंटीमीटर। तो इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए इसके परिमाप की आपको ज़रूरत पड़ेगी, तो निकालेंगे इसकी अर्ध परिमाप। अर्ध परिमाप एस टू बराबर A two plus B two plus C two upon two. A two आपको दे रहा है बाईस, ये दे रहा है छब्बीस, ये दे रहा है चौबीस बटे दो। ये हो जाएगा छः चार दस दो बारह, बारह की दो, दो दो चार दो छः और एक हो जाएगा सात बटे दो, तो ये आ जाएगा छत्तीस सेंटीमीटर। तो इसका जो आंसर आया एस टू जो आया वो आ गया छत्तीस सेंटीमीटर के। जब ये हो गया छत्तीस सेंटीमीटर तो अब इसको सॉल्व करेंगे हम लोग आगे, इसका निकालेंगे क्षेत्रफल किसका, बी सी डी का। तो त्रिभुज बी सी डी का क्षेत्रफल अर्थात ए टू, ए टू बराबर निकालेंगे तो लेंगे अंडर रूट होता है एस माइनस वन, तो एस की जगह क्या लिखेंगे, एस टू लिखेंगे। S two, S two minus A two, S two minus B two और S two minus C two. तो A two equal S two की वैल्यू रखेंगे, एस टू दे रहा है छत्तीस, ये छत्तीस minus A two, A two का मान रखेंगे बाईस और एस टू की जगह रखेंगे छत्तीस माइनस बी टू रखेंगे दे रहा है छब्बीस और एस टू की जगह छत्तीस और सी टू दे रहा है, सी टू कितना है आपको दे रहा है चौबीस, तो यहाँ हो जाएगा चौबीस। सॉल्व करेंगे ए टू इक्वल ये हो जाएगा छत्तीस, छः का स्क्वायर है, छत्तीस में बारह जाएंगे तो बचेगा चौदह, छत्तीस में छब्बीस जाएंगे दस, छत्तीस में चौबीस जाएंगे कितना बचेगा बारह बच जाएगा, छत्तीस में चौबीस जाएंगे कितना बचेगा बारह बच जाएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे हम लोग, तो इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये आएगा ए टू इक्वल ये हो जाएगा छः का स्क्वायर है, तो इसका स्क्वायर अंडर रूट हट जाएगा, इसका स्क्वायर अंडर रूट हटा देंगे, छः बचेगा। इसको लिख सकते हैं हम लोग दो गुणा सात, इसको लिख सकते हैं पाँच गुणा दो, पाँच दूनी दस, और इसको लिख सकते हैं हम लोग क्या, चार गुणा तीन। दो दूनी चार चौको सोलह, और सोलह जो होता है वो होता है चार का स्क्वायर। ये बचेगा सात पना पैंतीस और पैंतीस तिया एक सौ पाँच, ये आ जाएगा। ए टू इक्वल जो आएगा वो आ जाएगा छः, और इसका स्क्वायर अंडर रूट हट जाएगा तो बचेगा चार, ये अंडर रूट में एक सौ पाँच आ जाएगा, एक सौ पाँच आएगा। अब इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो हम लोग पाएंगे क्या आ जाएगा चौबीस, और इसका होगा दस दशमलव दो पाँच के, ये होगा चौबीस, और इसका वर्गमूल जब निकालेंगे इस विधि से दे रहा है एक सौ पाँच, तो एक सौ पाँच का वर्गमूल निकालेंगे स्क्वायर रूट, तो डिवाइड करेंगे इसको कितने टाइम बार, तीन बार जाएगा, दस बार चला जाएगा, दस बार देंगे तो दस दाम हो जाएगा सौ, बचेंगे कितने पाँच, पाँच बचा, इसको इसमें जोड़ा दस दाम सौ, दस दस बीस, ये हो जाएगा बीस, भाग जाएगा नहीं दशमलव लगाएंगे तो दो जीरो बढ़ेंगे, कितने बार जाएगा, दो बार जाएगा, तो हो जाएगा दो का इसमें गुणा करेंगे, दो दूनी चार, जीरो दो दूनी चार, इसमें घटाएंगे छः, यहाँ पे नौ इतना आएगा, फिर दो जीरो बढ़ाएंगे, इसके बाद देखेंगे तो ये आएगा कितना नाइन्टी, इतना आया छियानवे सौ, इसको इसमें ऐड करेंगे, इसको इसमें ऐड करेंगे दो सौ हो जाएगा चार। कितने बार डिवाइड करें, लगभग पाँच बार चला जाएगा, लगभग थोड़ा कम जाएगा, फोर पॉइंट कुछ आएगा, तो लगभग कितना आएगा दस दशमलव दो पाँच। इनका आपस में गुणा कर लेंगे, जब गुणा करेंगे तो ए टू का जो मान आएगा वो आ जाएगा आपका ए टू इक्वल, इधर लिखे दे रहे हैं हम ए टू, ए टू जो आएगा गुणा करेंगे चौबीस का चौबीस पंचे एक सौ बीस, एक सौ बीस की जीरो हासिल लगा बारह, चौबीस दूनी अड़तालीस, अड़तालीस में बारह जोड़ेंगे साठ आ जाएगा, साठ की जीरो हासिल लगा छः, फिर चौबीस का जीरो में जोड़ेंगे जीरो आएगा और छः हासिल तो हो जाएगा छः, चौबीस का एक में गुणा करेंगे चौबीस आ जाएगा, कितने अंक बाद दशमलव, दो अंक बाद दशमलव है, तो आ जाएगा दो सौ छियालीस डबल जीरो, ये आ जाएगा इसका क्या दो सौ छियालीस पॉइंट डबल जीरो इतने सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आ गया ए टू का मान। हमें निकालना है छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल। छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालेंगे तो पूरे त्रिभुज के क्षेत्रफल में त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल और इसमें हम लोग घटाएंगे किसका, त्रिभुज B D B C D का क्षेत्रफल, त्रिभुज बी सी डी का क्षेत्रफल। तो ये हो जाएगा त्रिभुज ए बी सी का जो क्षेत्रफल आपको दे रहा है वो पहले आया था ए वन और ए वन आया था तेरह सौ बीस, तेरह सौ बीस और माइनस घटा देंगे दो सौ छियालीस, दशमलव के बाद इन जीरो का कोई मतलब नहीं, दस में छः जाएंगे बचेंगे चार, नौ ग्यारह, ग्यारह में चार गए सात चार ग्यारह, दो बचेगा, दो में दो गए जीरो, तो आ जाएगा दस सौ चौहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। यह इसका हो गया क्षेत्रफल दस सौ चौहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। नोट कर लीजिए।